Hello friends, welcome to morning coffee with prdfact। और आज का, आज जो इस सीरीज़ का हमारा आज है डे टेन, ठीक है। आज देखेंगे हम डे टेन की वोकैब, जिसमें फर्स्ट वर्ड है आप हमारा एनिवर्सरी। और एनिवर्सरी मीनिंग होता है दोस्तों सालगिरह। क्या होता है? सालगिरह मीन्स आपके पर ईयर में आपका कोई एक इम्पॉर्टेंट, जिस दिन को आप सेलिब्रेट कर रहे हो, एक इम्पॉर्टेंट दिन, ठीक। और दूसरा हमारा है अनाउंस। अनाउंस एक वर्ब है, ठीक है, क्रिया है, जिस जो आपका होता है घोषणा। क्या होता है? घोषणा करना, करना यानी कि आप क्या कर रहे हो, एक स्टेटमेंट को क्या कर रहे हो, स्टेटमेंट को क्या कर रहे हो, पब्लिक कर रहे हो। स्टेटमेंट को क्या कर रहे हो, पब्लिक कर रहे हो, पब्लिक कर रहे हो, ठीक है, पब्लिक कर रहे हो स्टेटमेंट को, ठीक है। इसको बोलते हैं अनाउंसमेंट, यानी कि घोषणा कर रहे हो आप, ठीक। दूसरा अनाउंसमेंट, ये अनाउंसमेंट नाउन है जो कि घोषणा होगा, ठीक है, और आपकी जो वर्ब होगी वो घोषणा करना। अनाउंस देखो, ठीक है, अगर मैं कहूँ कि I am announcing, I am announcing, announcing, ठीक है, ये मैं लिख सकता हूँ, ठीक है, but I am announcement, I am announce, announcement, अगर मैं ये लिख दूं तो ये गलत होगा, इसका मतलब हो जाएगा मैं अनाउंसमेंट हूं, जो कि गलत है, ठीक है। और ये I am announcing मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, अनाउंस कर रहा हूँ, मैं घोषणा कर रहा हूँ, ठीक। तो हमेशा ध्यान रखना जो हमारा वर्ब होती है ना, वर्ब को आप I N G continuous form में I N G कर देते हो आप, ठीक है, और पास्ट में आप ई डी लगा देंगे इस वाले वर्ब में, ठीक। तो इस तरह का आप इन चीज़ों का ध्यान रखें, ठीक है। अनाउंसमेंट हो गया, ये नाउन है, ये वर्ब है, ये फर्क होता है नाउन एंड वर्ब में, ठीक है। और एनॉय फ्रेंड्स, देखो एनॉय, ठीक, एनॉय, एनॉय मीन्स होता है आपका नाराज, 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 नाराज होना, नाराज होना, ठीक है। नाराज होना क्या होता है, एनॉय, ठीक है। जब आप किससे नाराज होते हैं उसको बोलते हैं हम एनॉय, ठीक। गुस्सा हो सकता है, नाराज हो सकता है, ठीक है, तो ये होता है एनॉय, ठीक है। या एंग्री कह सकते हैं, एंग्री, एंग्री हो गए आप किसी से, ठीक है, तो वो क्या हो गया दोस्तों, एनॉय हो गया, ठीक। और एनुअल, एनुअल मीन्स होता है दोस्तों, ये एडजेक्टिव है जो जिसका मतलब होता है एनुअल यानी कि प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष, ठीक है, प्रतिवर्ष एनुअल, ठीक। जो भी कोई हैपनिंग प्रतिवर्ष हो यानी कि पर ईयर, क्या होता है दोस्तों, पर ईयर, ठीक, एनुअल, वार्षिक जिसको कहते हैं हम, वार्षिक, वार्षिक, ठीक। और दूसरा है अनदर। अनदर का अनदर का मीनिंग होता है दोस्तों, ये डिटर्मिनेंट भी है, प्रोनाउन भी है। अनदर का मतलब होता है कोई और, कोई और, ठीक है, कोई और या कुछ और या कुछ और, इस टाइप का इसका मीनिंग होता है अनदर। जैसा आप कहोगे कि I am talking to another person, यानी कि मैं दूसरे आदमी से बात कर रहा हूँ, कोई दूसरा, ठीक है, इस टाइप का। और आंसर आपका पता है, जवाब होता है इसका, ये तो बेसिक है बहुत ज़्यादा, जवाब।
ठीक। अब आपका आंसर फोन है, आंसर फोन जो आप आंसर करेंगे फोन है, ठीक, ये चीज़ है। और एंट, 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 एंट आपकी हमारी एंट क्या होती है, एंट नाउन है जो जिसका मतलब होता है चींटी, चींटी, एंट, ठीक। और एंटिक, एंटिक देखना दोस्तों, एंटिक का मतलब होता है पुराना, पुराना, पुराना कोई हो, एंटिक पीस हो, जैसे हम बोलते हैं एंटिक पीस, एंटिक, एंटिक हम बोलेंगे कि ये एंटिक पीस है, मीन्स कि ये क्या है, पुराना कोई, अ, पुरानी चीज है, ठीक है। और एंटिक देखा होगा आप, जो हम वो रहते हैं, क्या बोलते हैं, आ, कहीं एग्जीबिशन होता है, ठीक है, तो प्रदर्शन होता है, तो उसमें देखा होगा आपने, उसमें क्या लाते हैं, पुरानी पुरानी चीज़ों को रखा जाता है, उसका काफ़ी वैल्यूज होती है पुरानी चीज़ों को, ठीक है, रखा जाता है, ठीक है, डिस्प्ले में दिखाने के लिए, ठीक। तो ये क्या है, एंटीक होता है हमारा पुराना, ठीक है, जो पुराना हो उसको एंटीक कहते हैं, ठीक। और पहले भी हम शायद, अ, एक वर्ड पढ़े थे, आ, एक वर्ड था जो हमने पहले भी शायद कवर किया है एंटिक के लिए, जो हमारा प्राचीन हो, ठीक है, एंशिएंट एक वर्ड यूज किया था। फिर एंटिक हम मोस्टली यूज करते हैं किसी ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है, कि एंटिक पीस है या एंटिक, अ, कोई बिल्डिंग है, काफ़ी इस टाइप के इसमें यूज़ करते हैं हम एंटिक। और जो एंशिएंट यूज़ करते हो हम हिस्ट्री के लिए यूज़ कर सकते हैं, किसी भी तरह के हम उसके लिए यूज़ करते हैं, बस इसको हम मोस्टली ऑब्जेक्ट के केस में यूज़ करते हैं। बस ये एंटिक का ध्यान रखें, ये पुराना इसका मीनिंग होता है, ठीक। और चैलेंजिंग वोकैब में देखते हैं हम, चैलेंजिंग कौन सा, आउट पेस। आउट पेस का मतलब देखो, आउट माने बाहर, बाहर होता है, ठीक है, पेस माने होती है आपका चाल या स्पीड, रेस, ठीक है, पेस आपकी चाल या आपका, तो आउट पेस मतलब आपकी जो चाल हो बाहर, या इसका मतलब होता है जब आप कोई चीज, इसका मतलब हो जाता है इम्प्रूव करना, क्या इम्प्रूव करना, वो भी काफी क्विकली, क्या इम्प्रूव करना, क्विकली इम्प्रूव करना कुछ चीज को, बहुत जल्दी इम्प्रूवमेंट करना, ठीक है, तो उसको बोलते हैं आउट पेस, ठीक। और पैल्पिटेशन होता है दोस्तों, पल्पिटेशन, अब यहाँ से याद रखना पल पल, ठीक है, पल्पिटेशन, पल्पिटेशन है ना, तो पल पल पिटे, पिटेशन, पिटेशन मतलब पिटा जाएगा, किसी को बार बार पिटा जाएगा, पल्पिटेशन, तो क्या हो जाएगा, कंपन होगा, क्या होगा, कंपन होगा, ठीक है, कंपन होगा। एक होगा रिव, क्या होगा, रिव, रिव, सॉरी, रिवर, रिवर्बरेशन, रिवर्बरेशन, रिवर्बरेशन होगा, ठीक है, रिवर, रिवर्बरेशन होगा। रिवर्बरेशन होता है फ्रेंड्स हमारा कंपनी होता है इसका मतलब है, ठीक है, कम-, कंपनी यानी कि कोई चीज को कंपन करना, या इसको रिजोनेंस भी कहते हैं, क्या होता है, रेजोनेंस भी कहते हैं, रेजोनेंस, ठीक, रेजोनेंस जो साउंड होती है रेजोनेंस, ठीक है, इस टाइप का। और रे-, रिवर्बरेशन भी वही होता है कि कोई चीज का हिलना, कंपन करना, ठीक है।
जैसे हम ठंड में कंपन करते हैं ना तो उसको ही पल्पिटेशन कहते हैं, या किसी की धड़कन बढ़, धड़कन तेज होती है तो कांपने लगता है, तो वही होता है पल्पिटेशन, ठीक है। तो पल्पिटेशन, पल पल पिटेगा तो क्या होगा, कंपन होगा, ठीक है, रिवर्बरेशन भी उसको कहते हैं। और एक हमने रिवरेंट, रिवरेंट लास्ट में पढ़ा था, उसको मैं रिवाइज करता हूँ। रिवरेंट वो दोस्तों हमारी होती है इज्जत, जिसको कहते हैं इज्जत या रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट, ठीक है, वो अलग था, वो अलग था, ठीक, वो अलग है रिवरेंट, बट हम बात कर रहे हैं रिवर, रिवर्बरेशन, ठीक है, रिवर्बरेशन इनकी पल्पिटेशन, पल्पिटेशन क्या है, कंपन है। और फिर है पेंडिमोनियम, पेंडिमोनियम, पेंडिमोनियम होता है दोस्तों तितर बितर, तितर बितर या शोर गुल कह लो, शोर गुल कह लो, ठीक है, हल्ला हो रहा है, हल्ला हो रहा है कहीं पे, ठीक है, और कहीं भीड़ भड़ाका है, लोग चिल्ला रहे हैं, जैसे मार्केट में क्या होता है पेंडोमोनियम होता है, और किस केस में जब बहुत ज्यादा भीड़ होती है, रश होती है, तो लोग शोरगुल करते हैं, ये सब उसको पेंडोमोनियम कहते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं पेंडोमोनियम। या आप इसको एक वर्ड और यूज कर सकते हैं इसमें, अप्रोर, क्या यूज कर सकते हैं, अप्रोर, दहाड़ना टाइप का, ये इसका सिनोनिम हो जाएगा, जैसे शेर दहाड़ता ना, या अप्रोर कह लो, या नॉइजी कह सकते हो, ऑफ कोर्स नॉइजी, ठीक है, वो भी इसी के लिए सिनोनिम आ जाएगा पेंडोमोनियम, ठीक है। अब बात करते हैं पैथेटिक, पाथपेटिक, पैथेटिक होता है दोस्तों दयालु, ठीक है, क्या होता है दयालु, पैथेटिक होता है दयालु या पिटी, ठीक है, पिटी भी कहेंगे, दयालु या पिटी, जि-, जिसका दा, या हार्ट फेल्ट कह लो कि जो जिसका नरम दिल इंसान, ठीक है, नरम दिल इंसान जिसको कहेंगे वही होता दयालु, ठीक है, पिटी। और इसको याद कैसे रखना, पाथेटिक, देखो पाथा, पाथा याद ऐसे रखना, पाथा टेक, पाथा टेक, टेक माने लेना, पाथा ले, पाथा ले, ठीक है, पाथा टेक, पाथा टेक यहाँ से याद रखना, पैथेटिक। पाथा दोस्तों क्या होता था पुराने जमाने में, इसमें क्या है किसी को वो दिया जाता था, इसको, अ, ये करीबन करीबन ढाई किलो या एक किलो इस तरह का ये हुआ करता था। तो इसमें लोग क्या ले जाते थे, आ, मतलब, आ, गेहूं, चावल, इस टाइप की चीजें इसको भर के किसी को दिया जाता था। जैसे कोई गरीब आया उसके पास नहीं है, ठीक है, तो इसको भर के उसको दिया जाता है, इनकी उसको बोलेंगे हम पाथा टेक। तो ये पाथा टेक, ठीक है, एक पाथा जो भी आप दे रहे हो उसे, एक अनाज को लिए किया जाता था, नाप के उसको देना, तो पाथा टेक यानी कि जब कोई पाथा देगा अनाज का तो क्या होगा, वो, वो दयालु तो होगा ही यार वो इंसान, ठीक है, तो क्या होगा पाथा टेक मतलब दयालु, यानी कि पैथेटिक, पाथा टेक, ऐसे पैथेटिक ऐसे याद कर लो, प्रोनाउंस होगा पैथेटिक, बट आप पाथा टेक ऐसे करके इसको याद हो जाएगा जैसे आपको ये वर्ड आपके जो वहां पे आएगा। और पेरिस, पैरिश होता है दोस्तों, पैरिश माने होता है नष्ट होना, नष्ट होना, या डाई कह लो, डाई होना, कोई चीज खत्म होना, ठीक है, डाई हो गया या नष्ट होना, ठीक है, किसी चीज का, या डिमोलिश कह लो, क्या होगा, डिमोलिश और डिमोलिश, ठीक है, किसी चीज को गिर गया, खत्म हो गया, मतलब कोई चीज, पैरिश नष्ट हो गया, मर गया, ठीक है, तो वो सब होता है इसका, या समाप्त हो गया, या इसका और भी सिनोनिम है सबवर्ट हो गया, सबवर्ट भी इसको कहते हैं, सबवर्ट हो गया इसका सिनोनिम, या आप इसका एक सिनोनिम और कह दो इरेडिकेट हो गया, क्या, इरेडिकेट, इरेडिकेट भी दोस्तों क्या होगा, इसका सिनोनिम होगा इरेडिकेट, ठीक है, इसका मतलब भी नष्ट करना होता है। तो पेरिस, इसको आप थोड़ा सा देख लें, ठीक, ऐसे तो पेरिस से याद करेंगे, पर पेरिस में क्या नष्ट करेंगे हम, पेरिस, चलो ऐसे ध्यान रखते हैं, पेरिस, पेरिस हम ये देख लेंगे, पेरिस, ठीक है, जो लंदन की राजधानी है पेरिस, इसको ऐसे याद रखें। पेरिस में क्या है, एफिल टावर है, पेरिस में क्या है दोस्तों, एफिल टावर है, ठीक है, तो ये समझो एफिल टावर क्या हो गया, नष्ट हो गया, ऐसे याद रख लेंगे हम। पेरिस में क्या है, एफिल टावर है, वो नष्ट हो गया, तो पेरिस का मतलब क्या होता है, नष्ट होना। ऐसे आप ये वोकैब याद कर लोगे। तो इसी के साथ आज की वोकैब फिनिश होती है और अब मिलेंगे नेक्स्ट वोकैब में। अगर दोस्तों आपको ये नाउन, एडवर्ब, एडजेक्टिव ये सब क्या है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या है, रूल्स कैसे कैसे हैं, कैसे हम सेंटेंस बनाएं, अगर इसके लिए आपको नोट्स या बुक की ज़रूरत है तो मैंने एग्जाम ओरिएंटेड एक बुक बनाई है, आप prdfact dot in, ठीक है, डॉट इन पे आप विजिट करेंगे, वहाँ पे वो बुक सेल में लगी हुई है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की, आप उसको परचेज कर सकते हो। आपको पंद्रह दिनों में पूरी ग्रामर रिवाइज कर सकते हो अगर आप ऑलरेडी ग्रामर पढ़े हैं। अगर आपने ग्रामर कभी नहीं पढ़ी है तो एक कोर्स भी है वहाँ पे, वीडियोज़ है उसमें पड़ी हुई उस कोर्स में, वो भी मेरी वेबसाइट में पड़ा हुआ है, वो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको कंप्लीट कोर्स है वो इंग्लिश का, ठीक है, उसको भी आप वहाँ से परचेज कर सकते हो, ठीक है गाइज। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपको जो भी आपको वीडियोस देखने होगी तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। Okay, thank you so much.